नमस्कार दोस्तों, रीट शिक्षक भर्ती 2022 और इसी के साथ जो भी टेट एग्जाम है, थर्ड ग्रेड एग्जाम है, सीटेट एग्जाम है, इनके लिए हम देख रहे थे हिंदी की शिक्षण विधियाँ। शिक्षण विधियाँ का एक भी प्रश्न आपका न छूटे, इसके लिए हिंदी शिक्षण विधियों के हम लेकर आए थे 500 महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों। इसका भाग नंबर एक के अंदर हमने एक से लेकर 50 तक के प्रश्न देख लिए थे। आज रहेगा हमारा भाग नंबर दो, जिसके अंदर हम देखेंगे इक्यावन से लेकर 100 तक के क्वेश्चन। सभी के सभी जो वीडियो आएँगे वो आपको हिंदी शिक्षण विधियों के प्रश्न उत्तर के नाम से जो प्लेलिस्ट बनी हुई है उसके अंदर एक एक क्लासें आपको मिलती जाएगी दोस्तों। क्लास नंबर एक भी आप वहां पर जाकर अटेंड कर सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों आज की इस क्लास की ओर। एक बार सभी मित्रों से मेरा अनुरोध है कि वीडियो को लाइक और शेयर अधिक से अधिक करें। जो भी साथी रीट की तैयारी कर रहे हैं वो जल्दी से इसको अपने साथियों के पास शेयर जरूर कर दें। चलिए मित्रों, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। दूसरी बात मित्रों, जैसे ही ये 500 प्रश्न आपके कंप्लीट होंगे तो इन 500 प्रश्नों की पीडीएफ है वो आपको दे दी जाएगी एप्लीकेशन के माध्यम से। जैसे ही 50-50 क्वेश्चन है, इनकी 50-50 क्वेश्चन की 10 पीडीएफ बनेगी, वो एप्लीकेशन में आपको मौजूद मिल जाएगी। आप वहां से स्टोर में जाकर ये चीज है जो देख सकते हैं। उच्च प्राथमिक स्तर पर कहानी रचना के लिए उपयोगी सामग्री होगी। पूछा क्या है? उच्च प्राथमिक स्तर पर कहानी रचना के लिए उपयोगी सामग्री श्यामपट भी होगा, फ्लैश कार्ड भी होगा और चित्रकथाएं भी होगी। ये सभी है जो उच्च प्राथमिक स्तर पर कहानी रचना के लिए क्या है, उपयोगी सामग्रियां हैं। ये सभी चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बावन में चलिए, क्रियात्मक अनुसंधान में शोधकर्ता, जो क्रियात्मक अनुसंधान होता है क्रियात्मक, उसके अंदर शोधकर्ता कोई भी व्यक्ति हो सकता है, नहीं मित्रों। विद्यालय या उससे संबंधित व्यक्ति जैसे शिक्षक हो, छात्र हो, प्राचार्य हो आदि हो सकता है। यह सही है आपका। क्रियात्मक अनुसंधान होता है, इसके अंदर जो शोध करता है वो शिक्षक भी हो सकता है, छात्र भी हो सकता है और प्राचार्य भी हो सकता है। ऑप्शन नंबर दो आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन की ओर, मधुमक्खियां नृत्य द्वारा संप्रेषण करती है, वह कौन सा संप्रेषण है मित्रों? मधुमक्खियां हैं जो नृत्य के द्वारा संप्रेषण करती है, यह है कौन सा संप्रेषण? दृश्य है, सर्वे है, दृश्य सर्वे है या कोई नहीं? कैसा संप्रेषण है ये? ये दृश्य संप्रेषण होता है मित्रों। ऑप्शन नंबर एक आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौपन, उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है किस पर? उपचारात्मक शिक्षण की सामग्री पर, भाषिक नियमों के ज्ञान पर, समय व अवधि पर, समस्याओं के कारणों की सही पहचान पर। बात कर रहे हैं कि जो उपचारात्मक शिक्षण होता है इसकी सफलता किस पर निर्भर करती है?
तो मित्रों, जब तक आपको समस्या का पता नहीं है, समस्या क्यों है, क्या कारण है, तब तक पता नहीं है, तब आप उपचारात्मक शिक्षण उसका नहीं कर पाएंगे। मतलब समस्याओं के सही कारणों की पहचान पर आपका उपचारात्मक शिक्षण है जो निर्भर करता है। ऑप्शन चार यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पचपन देखिए, उपचारात्मक हिंदी शिक्षण हेतु निम्न में से कौन सा परीक्षण प्रयुक्त किया जाता है मित्रों? देखिए, मानदंड परीक्षण, उद्देश्य केंद्रित परीक्षण, निदानात्मक परीक्षण या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन क्या दिया है? उपचारात्मक हिंदी शिक्षण हेतु कौन सा परीक्षण किया जाता है? पहले प्रयुक्त निदानात्मक परीक्षण प्रयुक्त किया जाता है। ऑप्शन तीन आपका यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन देखिए, उपचारात्मक शिक्षण में किस अनुदेश सामग्री का उपयोग किया जाता है? जो उपचारात्मक शिक्षण होता है उसके अंदर किस अनुदेश सामग्री का उपयोग किया जाता है? कर्मित, अभिकर्मित, काल्पनिक या ये सभी। किसका किया जाता है? अभिकर्मित अनुदेश सामग्री का। ऑप्शन नंबर दो और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस बार एग्जाम के लिए ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्तावन, निम्न में से क्या एक उपचारात्मक शिक्षण का एकमात्र लक्ष्य है? उपचारात्मक शिक्षण का एकमात्र लक्ष्य इनमें से क्या है मित्रों? पहला देखिए, बच्चों की अधिगम से संबंधित समस्याओं को हल करना, बच्चों के अधिगम से संबंधित समस्याओं को बढ़ाना, बच्चों की अधिगम से संबंधित समस्याओं का पर ध्यान न देना या उपरोक्त सभी। तो उपचारात्मक शिक्षण का एकमात्र लक्ष्य होता है वो होता है मित्रों कि जो बच्चों के अधिगम या सीखने से संबंधित समस्याएं हैं उनको क्या करना, हल करना। दोस्तों एक नंबर ऑप्शन यहां पे सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस बार के लिए। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, प्रतीकवाद सिद्धांत किसे का है? प्रतीकवाद सिद्धांत अनुकरण सिद्धांत को, निर्णय सिद्धांत को, धातु सिद्धांत को या अंकित सिद्धांत को? प्रतीकवाद सिद्धांत किसको कहते हैं मित्रों? किसको कहते हैं? निर्णय सिद्धांत को ही प्रतीकवाद सिद्धांत कहा जाता है। ऑप्शन नंबर दो आपका सही रहेगा। एक बार सभी मित्रों से अनुरोध है, जल्दी से इस क्लास की लिंक को आगे अपने मित्रों तक शेयर करते जाइए। जल्दी से शेयर कर दे और कमेंट करके बताएं कि आपने शेयर कर दिया है। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 59 है, मनुष्य के भावों एवं विचारों के पारस्परिक आदान प्रदान का माध्यम है बोली, भाषा, विचार या भाव। क्या है मित्रों? भावों और विचारों के पारस्परिक आदान प्रदान का साधन क्या है? भाषा है मित्रों। दो नंबर ऑप्शन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर साठ देखिए, भाषा शिक्षण में जो पाठ्य पुस्तक है, आपकी पुस्तक है, किताब है आपकी, ये क्या है? अनावश्यक है, एकमात्र संसाधन है, सादे है या साधन है?
भाषा शिक्षण के अंदर जो पाठ्य पुस्तक होती है मित्रों, ये क्या है? साधन होती है एक। ऑप्शन नंबर चार यहाँ पे सही रहेगा। सबसे ज्यादा बार एग्जामों के अंदर आया हुआ क्वेश्चन और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डबल स्टार बना रहे हैं। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर इकसठ की ओर। बच्चों के भाषा विकास की क्रमिक प्रगति का रिकॉर्ड रखने में कौन सा सर्वाधिक सहायक है? भाषा विकास की जो प्रगति है इसका जो रिकॉर्ड रखते हैं कौन सा है जो इसमें सहायक है? देखिए, शिक्षक डायरी है, पोर्टफोलियो है, लिखित परीक्षा की उत्तर पुस्तिकाएं हैं या नोटबुक है। क्रमिक प्रगति का रिकॉर्ड रखने के लिए सर्वाधिक सहायक होता है वो होता है पोर्टफोलियो। ऑप्शन नंबर दो आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बासठ देखिए, निम्न में से कौन सी शिक्षण सामग्री एक दृश्य सर्वे नहीं है? कौन सी शिक्षण सामग्री है जो दृश्य सर्वे नहीं है? देखिए मित्रों, नाटक, रेडियो, टेलीविजन, कंप्यूटर। नाटक को सुन सकते हैं, देख सकते हैं, रेडियो को सिर्फ सुन सकते हैं, टेलीविजन को सुन सकते हैं, देख सकते हैं, कंप्यूटर को सुन सकते हैं, देख सकते हैं। तो कौन सी है जो दृश्य और सर्वे नहीं है? रेडियो नहीं है। ऑप्शन नंबर दो आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तिरसठ देखिए, भाषा शिक्षण के अंतर्गत दृश्य सहायक सामग्री का उपयोग होता है, किसके लिए होता है? शुद्ध उच्चारण में, शुद्ध लेखन में, शुद्ध पढ़ने में या इनमें से किसी में नहीं। दृश्य सहायक सामग्री का उपयोग किसके लिए होता है? शुद्ध लेखन के लिए। याद रखना ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम के अंदर आ सकता है कि दृश्य सहायक सामग्री का उपयोग किसके लिए होता है? शुद्ध लेखन के लिए। ऑप्शन दो आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भाषा तत्वों का ज्ञान प्राप्त करना किस उद्देश्य के अंतर्गत आता है? जो भाषा तत्व है इनका ज्ञान प्राप्त करना, भाषा तत्वों का ज्ञान प्राप्त करना किस उद्देश्य के अंतर्गत आता है? ज्ञानात्मक उद्देश्य, कौशलात्मक उद्देश्य, सर्जनात्मक उद्देश्य या अभिवृत्त्यात्मक उद्देश्य। बात कर रहे हैं भाषा तत्वों का ज्ञान प्राप्त करना, यह आता है आपके ज्ञानात्मक उद्देश्यों के अंदर। ऑप्शन नंबर एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से। और जो साथी रीट की तैयारी कर रहे हैं और रीट के बाद थर्ड ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर पैंसठ, उपचारात्मक शिक्षण निम्न में से किस प्रकार का शिक्षण है? जो उपचारात्मक शिक्षण होता है ये किस प्रकार का शिक्षण होता है मित्रों? सामान्य शिक्षण होता है, निम्न शिक्षण होता है, उत्तम शिक्षण होता है, यह शिक्षण का प्रकार ही नहीं है। उपचारात्मक यानी हर एक समस्या का निदान करना, उसके बाद उसका उपचार करना, यह कैसा शिक्षण होगा? उत्तम शिक्षण होगा आपका। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। उपचारात्मक शिक्षण का आयोजन करते समय आवश्यक है।
उपचारात्मक जो शिक्षण होता है उसके बारे में देखिए, उपचारात्मक शिक्षण का आयोजन करते आवश्यक है। क्या आवश्यक है मित्रों? कक्षा शिक्षण, पर्यवेक्षित अध्ययन, स्व अनुदेशित अध्ययन, ये सभी। तो उपचारात्मक शिक्षण का आयोजन करते समय कक्षा शिक्षण भी हो सकता है, पर्यवेक्षित अध्ययन भी और स्व अनुदेशित शिक्षण भी, ये तीनों आवश्यक होते हैं। ये सभी चार नंबर ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, उप-, उपचारात्मक शिक्षण है एक प्रकार का आदेशात्मक कार्य है, अनुदेशात्मक कार्य है, नकारात्मक कार्य है, धनात्मक कम अधिक ऋणात्मक कार्य। तो बताइए मित्रों, उपचारात्मक जो शिक्षण है वो किस प्रकार का है? यह एक अनुदेशात्मक, अनुदेशात्मक क्या होता है? कार्य होता है। ऑप्शन दो आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, भाषा शिक्षण में उपचार उतना ही अच्छा होगा, उपचार उतना ही अच्छा होगा जितना निदान बुरा होगा, सामान्य होगा, अच्छा होगा या शून्य होगा। जितना अच्छा आप निदान करोगे उतना ही अच्छा आपका क्या होगा, उपचारात्मक शिक्षण होगा, मतलब अच्छा होगा। ऑप्शन तीन, जितना अच्छा निदान होगा दोस्तों। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 69 देखिए, निम्न में से क्या उपचारात्मक शिक्षण का सिद्धांत नहीं है? बात कर रहे हैं कि निम्न में से क्या है जो उपचारात्मक शिक्षण का सिद्धांत नहीं है, कौन सा नहीं है? देखिए, बच्चों एवं शिक्षक के मध्य संबंध स्थापित किया जाए, अध्यापक अपने दृष्टिकोण को अनुभवों के आधार पर ना अपनाए, शिक्षण के दौरान बच्चों को सक्रिय रखा जाए, शिक्षण निदानात्मक परीक्षणों में क्या हो, दक्ष हो। अब क्वेश्चन को देखें, निम्न में से क्या उपचारात्मक शिक्षण का सिद्धांत नहीं है? ये नहीं है दो नंबर वाला, देख ले दो नंबर वाला, अध्यापक अपने दृष्टिकोण को अनुभवों के आधार पर ना अपनाए, तो ऑप्शन नंबर दो आपका यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्तर देखिए, निम्न में से कौशलात्मक उद्देश्य में नहीं आता है। कौशलात्मक जो उद्देश्य है उसके अंदर नहीं आता है कौन सा? बोध सहित सुनने की योग्यता प्राप्त करना, बोध सहित पढ़ने की योग्यता प्राप्त करना, प्रभावी ढंग से बोलकर अपनी बात कहने की योग्यता प्राप्त करना, रचना के विविध रूपों का ज्ञान प्राप्त करना। कौशलात्मक उद्देश्य में नहीं आता है चार नंबर वाला, बाकी ये तीनों के तीनों है जो किसमें आते हैं? कौशलात्मक उद्देश्य में आते हैं। तो चार नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, अध्यापक का कर्तव्य है कि वह मूल पाठ प्रस्तुत करने से पहले छात्र का मूल्यांकन करें। अध्यापक का कर्तव्य है कि जब वो मूल पाठ प्रस्तुत करने लगे उससे पहले छात्र का क्या करें? पूर्व ज्ञान का मूल्यांकन, अल्प ज्ञान का मूल्यांकन, उच्च ज्ञान का मूल्यांकन या निम्न ज्ञान का मूल्यांकन। किसका? पूर्व ज्ञान का मूल्यांकन करना होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर एक आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, बच्चों में भाषा की समझ का विकास करने हेतु आवश्यक है। बच्चों के अंदर भाषा की भाषा की जो समझ है उसका विकास करने के लिए आवश्यक है कि उन्हें गाने का अभ्यास कराया जाए, काव्यों की रचना करनी सिखाई जाए, व्याकरण का ज्ञान दिया जाए या उपरोक्त सभी किया जाए। भाषा का विकास कर रहे हैं मित्रों यहां पर हम, तो व्याकरण का ज्ञान उन उसमें करवाया जाए। ऑप्शन नंबर तीन सही रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर तिहत्तर में, मूल्यांकन हेतु अपनाई जा सकने वाली विधियां या तकनीक है। मूल्यांकन हेतु अपनाई जा सकने वाली विधियां या तकनीक है मित्रों कौन सी है? निरीक्षण व साक्षात्कार भी है, पड़ताल सूची व प्रश्नावली भी है, संचित अभिलेख व सामयिक जांच। ये सभी है जो मूल्यांकन हेतु अपनाई जाने वाली तकनीकें या विधियां हैं। उपरोक्त सभी चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, निम्न में से मूल्यांकन करने की परिणात्मक परीक्षा कौन सी है? मूल्यांकन करने की परिणात्मक परीक्षा, परिणात्मक परीक्षा की यहां पर बात हो रही है कि कौन सी है मित्रों? मौखिक परीक्षा है, लेखित लिखित परीक्षा है, प्रयोगात्मक परीक्षा है। ये सभी है जो परिणात्मक परीक्षा है मित्रों मूल्यांकन की, तीनों की तीनों। ये सभी चार नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पचहत्तर की ओर। क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य होता है, क्रियात्मक जो अनुसंधान है इसका उद्देश्य क्या होता है? नए तथ्यों व सिद्धांतों का निर्माण करना, कक्षा एवं विद्यालय की कार्य प्रणाली में सुधार लाना, यह तो है उद्देश्य। जनता का सर्वे करना, यह तो नहीं है। क्रियाशीलता द्वारा शिक्षण अधिगम के सिद्धांत बनाना, यह भी नहीं है। तो पूछा है आपको कि क्रियात्मक अनुसंधान है, इसका उद्देश्य क्या होता है? इसका उद्देश्य होता है कक्षा एवं विद्यालय की जो कार्य प्रणाली है उसमें सुधार लेकर आना। ऑप्शन नंबर दो आपका सही रहेगा यहाँ पे। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर छिहत्तर की ओर। भाषा शिक्षण में पिछड़े बालकों के लिए सर्वाधिक उपयुक्त अनुदेशन प्रक्रिया होगी। पिछड़े बालकों के लिए व्यक्तिगत होगी, सामूहिक होगी, एक और दो दोनों होगी या ये सभी होंगे। बात कर रहे हैं पिछड़े बालकों के लिए सर्वाधिक उपयुक्त अनुदेशन प्रक्रिया की, तो वो होगी व्यक्तिगत अनुदेशन प्रक्रिया। ऑप्शन नंबर एक आपका सही रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर सतहत्तर में, पिछड़े बालकों के शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए उपचारात्मक उपाय क्या होगा मित्रों?
ऐसे बालकों को सोचने का पर्याप्त अवसर प्रदान करना चाहिए, ये उपचारात्मक उपाय होगा। ऐसे बालकों को कक्षा में आगे बढ़ाना चाहिए, ये भी होगा। ऐसे बालकों को हतोत्साहित ना करना चाहिए, ये भी उपचारात्मक उपाय होगा। मतलब तीनों के तीनों है जो पिछड़े बालकों के शिक्षण को प्रभावी बनाने के उपचारात्मक उपाय है। तो सही रहेगा चार नंबर ऑप्शन उपरोक्त सभी मित्रों। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर में चलिए। किस मूल्यांकन के अंतर्गत छात्रों की शाब्दिक शाब्दिक अभिव्यक्ति, उसके मत एवं दृष्टिकोणों की योग्यता, भाषा प्रवाह, तार्किक शक्ति का पता चलता है? कौन से मूल्यांकन में? मौखिक मूल्यांकन, व्यक्तित्व मूल्यांकन, सामूहिक मूल्यांकन या लिखित मूल्यांकन? किसमें चलता है? अभिव्यक्ति, मत, दृष्टिकोण की योग्यता, भाषा प्रवाह, तार्किक शक्ति, इन सभी का पता चलता है मौखिक मूल्यांकन के अंदर। कौन से में? मौखिक मूल्यांकन में। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए। निम्न में से क्या आ, निम्न में से क्या उपचारात्मक भाषा शिक्षण हेतु एक समस्या नहीं है? उपचारात्मक भाषा शिक्षण हेतु क्या है जो एक समस्या नहीं है मित्रों? पहली, सीमा का कक्षा में शिक्षण कार्य के दौरान ध्यानपूर्वक ना सुनना। अब मित्रों बात किसकी कर रहे हैं? उपचारात्मक भाषा शिक्षण की समस्या कौन सी नहीं है? ये तो नहीं है पहली वाली तो। संजय संजय का पाठ्य पुस्तक को प्रभाव प्रवाहपूर्ण तरीके से पढ़ना। क्या बात कर रहे हैं यहाँ पे? क्वेश्चन को समझिए। निम्न में से क्या उपचारात्मक भाषा शिक्षण हेतु एक समस्या नहीं है? तो यही नहीं है दो नंबर वाली। ऑप्शन नंबर दो आपका सही रहेगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर अस्सी की ओर। क्रियात्मक अनुसंधान का क्षेत्र है। क्रियात्मक जो अनुसंधान होता है इसका क्षेत्र कक्षा शिक्षण विधि में सुधार करना क्षेत्र में है। छात्रों का स्कूल से भागना, अनुपस्थित रहना आदि समस्याएं भी क्रियात्मक अनुसंधान क्षेत्र में आती है। छात्रों का चोरी करना, गृह कार्य न करना, ये भी क्रियात्मक अनुसंधान में आते हैं। तो उपरोक्त सभी जो है ये क्रियात्मक अनुसंधान के क्षेत्र है। चार नंबर ऑप्शन है जो आपका सही रहेगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यासी की ओर। इक्यासी नंबर क्वेश्चन देखिए मित्रों, निम्न में से सर्जनात्मक उद्देश्य बताइए। इनमें से सर्जनात्मक उद्देश्य मातृभाषा तथा उसके साहित्य में रुचि लेना, सहवर्तियों का विकास करना, भाषा के तत्वों का ज्ञान प्राप्त करना, भाषा कौशलों में मौलिकता लाने की योग्यता प्राप्त करना। बात हो रही है सर्जनात्मक उद्देश्य की, तो सर्जनात्मक उद्देश्य रहेगा भाषा कौशलों में मौलिकता लाने की योग्यता प्राप्त करना। चार नंबर वाला ऑप्शन चार सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। वैचारिक विषय वस्तु का ज्ञान प्राप्त करना किस उद्देश्य के अंतर्गत आता है?
वैचारिक विषय वस्तु का जो ज्ञान प्राप्त करना है ये किस उद्देश्य के अंतर्गत आएगा मित्रों? ज्ञानात्मक, कौशलात्मक, सर्जनात्मक या अभिवर्त्यात्मक? किसमें आएगा? ज्ञानात्मक के अंदर। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 83 देखिए, क्रियात्मक अनुसंधान द्वारा, क्रियात्मक जो अनुसंधान है उसके द्वारा शिक्षक अपनी तात्कालिक समस्याओं पर विचार करता है। शिक्षकों में वैज्ञानिक प्रवृत्ति, शोध कार्य प्रवृत्ति जागृत होती है। विद्यालय में समस्याओं का शीघ्र व सही निदान होता है। मतलब क्रियात्मक अनुसंधान के द्वारा ये तीनों कार्य होते हैं। तो सही कौन सा रहेगा? उपयुक्त सभी। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौरासी देखिए, भाषा शिक्षण मूल्यांकन से अभिप्राय है। भाषा शिक्षण मूल्यांकन से क्या अभिप्राय? निरंतर या सतत चलने वाली प्रक्रिया। भाषा शिक्षण मूल्यांकन निरंतर और सतत चलने वाली प्रक्रिया है मित्रों। वांछित व्यवहारगत परिवर्तन की जानकारी देने वाली अभिक्रिया है, सही है। भाषा शिक्षण के उद्देश्यों की पूर्ति का सीमांकन भाषा शिक्षण मूल्यांकन से होता है, तो ये भी है। तो मतलब ये तीनों तीनों है जो भाषा शिक्षण मूल्यांकन है, सही रहेगा चार नंबर, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पचासी, उपचारात्मक शिक्षण का क्या उद्देश्य होता है? छात्रों की त्रुटि का पता लगाना नहीं होता, छात्रों का पिछड़ापन दूर करना, जो त्रुटि है छात्रों की उसका पता लगाना होता है निदानात्मक में। उपचारात्मक जो त्रुटि हमें मिली है उसको दूर कैसे किया जाए, ये होता है उपचारात्मक। तो दो नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 86 की ओर। भाषा शिक्षण में व्यापक उपचारात्मक शिक्षण हेतु सर्वाधिक उपयुक्त उपाय। भाषा शिक्षण के अंदर व्यापक उपचारात्मक शिक्षण हेतु सर्वाधिक उपयुक्त उपाय बताना है। पहला देखिए, विद्यालयों को और अधिक धन उपलब्ध कराया जाए, इससे उपचारात्मक शिक्षण सर्वाधिक उपयुक्त नहीं है ये उपचारात्मक शिक्षण के लिए। सभी विद्यालयों को राजकीय विद्यालय बना दिया जाए, ये भी नहीं है। प्रत्येक विद्यालय हेतु उपयुक्त भौतिक संसाधन उपलब्ध कराया जाए, इससे भी नहीं होगा। कक्षा शिक्षण नियमित रूप से होने की व्यवस्था की जाए, ये होगा मित्रों, जिससे उपचारात्मक शिक्षण है वो अच्छे तरीके से हो पाएगा। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 87 देखिए, भाषा विकास के लिए आवश्यक है सामाजिक संपर्क, लिपि का ज्ञान, विद्यालय में पढ़ना या इनमें से कोई नहीं। बात किसकी हो रही है?
भाषा विकास के लिए क्या आवश्यक है? लिपि का ज्ञान आवश्यक है। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 88 देखिए, शिक्षा तथा भाषा का संबंध है। शिक्षा तथा भाषा का संबंध, शिक्षा के माध्यम से भाषा सीखी जाती है। भाषा तथा शिक्षा का संबंध अस्पष्ट है। अधिकांश शिक्षा भाषा के माध्यम से ही ली और दी जाती है, यह संबंध है मित्रों। भाषा और शिक्षा की अगर हम बात करें तो जो हम शिक्षा लेते हैं या शिक्षा देते हैं वो किसके माध्यम से देते हैं? भाषा के माध्यम से देते हैं। तो तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा यहाँ पे। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 89 में, भाषागत विकास को प्रभावित करते हैं पारिवारिक व सामाजिक संपर्क, परिवार की आर्थिक स्थिति, स्वास्थ्य या उपयुक्त सभी। तो बात कर रहे हैं यहां पर भाषागत विकास को प्रभावित, भाषागत विकास को ये तीनों के तीनों प्रभावित करते, चाहे पारिवारिक या सामाजिक संपर्क हो, परिवार की आर्थिक स्थिति हो या स्वास्थ्य हो। तो चार नंबर उपयुक्त सभी आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से क्या एक शिक्षण सहायक सामग्री दृश्य सामग्री नहीं है? जो शिक्षण सहायक सामग्रियां दी गई है चार, श्यामपट्ट, रेखा चित्र, मुख चित्र और रेडियो। यहां पर दृश्य सामग्री नहीं है। दृश्य सामग्री कौन सी नहीं है? श्यामपट्ट दृश्य है, रेखा चित्र दृश्य है, मुख चित्र दृश्य है, जबकि रेडियो दृश्य नहीं है, सर्वे है मित्रों। तो चार नंबर ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 91 देखिए, बच्चों में लेखन कौशल की समझ का विकास कैसे किया जा सकता है? बच्चों के अंदर जो लेखन कौशल है इसकी समझ का विकास कैसे किया जा सकता है मित्रों? कहानी बोलकर भी किया जा सकता है, श्यामपट्ट पर लिखवा कर किया जा सकता है, निबंध लिखाकर भी इसमें का लेखन कौशल का विकास किया जा सकता है। तो उपरोक्त सभी तरीकों से चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर देखिए बानवे, आउटलाइन विधि है, उद्बोधन, रूपरेखा, प्रबोधन या कोई नहीं। बात कर रहे हैं आउटलाइन। आउटलाइन जो विधि होती है मित्रों ये रूपरेखा विधि होती है। आउटलाइन विधि कैसी है? रूपरेखा विधि। ऑप्शन दो आपका सही रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर तिरानवे देखिए, वाद विवाद प्रतियोगिता का, का ही एक रूप है। वाद विवाद जो प्रतियोगिता है किसका है? विमर्श विधि का, प्रवचन विधि का, प्रबोधन विधि का या रूपरेखा विधि का। वाद विवाद प्रतियोगिता ये आपके विचार विमर्श विधि का ही क्या होता है? एक रूप होता है। तो ऑप्शन नंबर एक आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर 94 देखिए, भाषा शिक्षण में मूल्यांकन हेतु निम्नलिखित में से किस प्रकार के प्रश्न होना सर्वोत्तम उपयुक्त है? भाषा शिक्षण के अंदर मूल्यांकन के लिए किस प्रकार के प्रश्न होना सर्वोत्तम उपयुक्त है मित्रों? केवल निधना, निबंधात्मक, केवल लघु स्तरीय, केवल वस्तुनिष्ठ, तीनों का समन्वित रूप। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से। भाषा शिक्षण में मूल्यांकन के लिए तीनों के तीनों प्रश्न होने चाहिए, मतलब तीनों का समन्वित रूप होना चाहिए। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 95 की ओर। क्रियात्मक अनुसंधान में, क्रियात्मक अनुसंधान में निष्कर्षों का सामान्यीकरण या सार्वभौमिकरण नहीं किया जा सकता, यह सही है। आगे देखिए मित्रों, शिक्षक को निर्देशन का अभाव महसूस होता है, यह भी सही है। इसकी प्रकृति मूलतः व्यक्तिनिष्ठ होती है, यह भी सही है। तो क्रियात्मक अनुसंधान में उपरोक्त सभी है जो किए जाते हैं, तीनों के तीनों, चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 96 की ओर। निम्न में से कौन सा उद्देश्य भाव पक्ष से संबंधित नहीं है? कौन सा उद्देश्य है जो भाव पक्ष से संबंधित नहीं है? मातृभाषा तथा उसके साहित्य में रुचि लेना यह भाव पक्ष से संबंधित है। सदवर्तियों का विकास करना यह भी भाव पक्ष से संबंधित है। भाषा कौशलों में मौलिकता लाने की योग्यता प्राप्त करना यह भाव पक्ष से संबंधित नहीं है मित्रों, तो यह नहीं है। और उपयुक्त में से कोई नहीं, इसका कोई मतलब नहीं है, तो कौन सा नहीं है? तीन नंबर वाला, ऑप्शन नंबर तीन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भाषा का उद्देश्य होता है भाषण देने, संप्रेषण करने, अन्वेषण करने या इनमें से कोई नहीं। भाषा का क्या उद्देश्य होता है? संप्रेषण करना, भाषा के माध्यम से संप्रेषण करना। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 98 देखिए, निम्न में से कौन सी विधि उच्च कक्षाओं से संबंधित है? खेल विधि है, विमर्श विधि है, अनुकरण विधि है या चित्र रचना विधि है? कौन सी विधि है जो उच्च कक्षाओं से संबंधित है मित्रों? विमर्श विधि। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 99 देखिए, भाषा का मानक रूप बालक कहाँ सीखता है? भाषा है जिसका मानक रूप है वो बालक कहाँ पर सीखता है? घर में, समाज में, खेलकूद में या विद्यालय के अंदर? कहाँ पर सीखता है? मानक रूप भाषा का विद्यालय के अंदर सीखता है मित्रों। तो चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। और चलिए आज के इस क्लास के अंतिम क्वेश्चन की ओर।
शब्द भंडार द्योतक है, शब्द भंडार द्योतक है किसका? भाषा विकास का, शारीरिक विकास का, मानसिक विकास का, या इनमें से कोई नहीं। मित्रों इस क्वेश्चन के बाद नॉर्मल जानकारी आपको दी जाएगी, तो उसके लिए जरूर आप वेट करें। पूछा क्या है, शब्द भंडार है ये किसका द्योतक होता है? भाषा विकास का द्योतक होता है। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। बात करते हैं मित्रों नेक्स्ट एक से 150, तो ये मिलेंगे हमें आपको अगले भाग के अंदर। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, और जो भी मेरे नए साथी आ रहे हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन के अंदर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, जिससे हर क्लास का नोटिफिकेशन आप तक आता रहे। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।